नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अंशुमन नायक और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Indian Defence News की डिफेंस टॉक सीरीज में, जहां पर हम रोज नए नए defence updates के बारे में बात करते हैं। तो चलिए देर न करते हुए आज की वीडियो शुरू करते हैं। आज की पहली update रडार्स को लेके, और अभी हम Virupaksha radar के बारे में बात करने वाले हैं। इसको लेके शुरू से ही काफ़ी चर्चा चल रहा था और अभी फाइनली डीआरडीओ की तरफ से इसको लेकर कुछ ऑफिशियल स्टेटमेंट दिया गया है, जिसमें बताया जा रहा है कि अभी डीआरडीओ की तरफ से प्रोजेक्ट विरूपाक्ष के अंदर एक नई एईएसए रडार को डेवलप किया जा रहा है, जिसे S U thirty M K में इस्तेमाल किया जाएगा। डीआरडीओ की इलेक्ट्रॉनिक्स और कम्युनिकेशन डिपार्टमेंट के डायरेक्टर डॉक्टर बी के दास ने बताया कि इस एईएसए रडार की एक खास बात होने वाली है कि ये रडार कुछ इस तरीके से बनाया जा रहा है कि इसकी रडार एंटीना को रीपोजिशन किया जा सकता है, जिसके अंदर इसके अजीमुथ और एलिवेशन को एडजस्ट किया जा सकेगा, जिससे ज़रूरत पड़ने पर रडार की स्कैनिंग एंगल को एडजस्ट किया जाने वाला है। और इस तरीके की मैकेनिज्म को इसमें ऐड करने से मिसाइल को लॉन्च करने के बाद दुश्मन के एयरक्राफ्ट पर लॉक को बनाए रखने में या क्रैंक करते वक्त दुश्मन पर लॉक को बनाए रखने में काफ़ी आसानी होगी और इससे मिसाइल को गाइडेंस प्रोवाइड करने में काफ़ी मदद की जा सकती है। और ऐसा करने पर मिसाइल की हिट प्रोबेबिलिटी काफ़ी हद तक बेहतर किया जा सकता है। आमतौर पर हर एक रडार की बेसिक स्कैनिंग एंगल जो होता है वो 120 डिग्री से लेकर 140 डिग्री तक होता है, लेकिन Virupaksha radar के साथ इसके एजीमुथ को प्लस माइनस 90 डिग्री के आसपास एडजस्ट किया जा सकता है और उसमें 20 डिग्री के आसपास एलिवेशन को भी एडजस्ट किया जा सकता है, यानी कि 120 से 140 के बाद ये एडिशनल एडजस्ट किया जा सकता है, जिससे हमारी S U thirty M K aircraft को आगे चल के काफी वाइड एंगल की रडार कवरेज मिल सकती है। और इसको सिर्फ मिसाइल को लॉन्च करने के अलावा नॉर्मल स्कैनिंग के लिए भी इस्तेमाल किया जा सकता है और एक वाइडर एंगल में दुश्मन को स्कैन किया जा सकता है। ये रडार टेक्नोलॉजी में एक बहुत ही बड़ी अचीवमेंट होने वाली है और फिलहाल Virupaksha radar को उत्तम एएसआर रडार की मार्क टू वेरिएंट को बेस करके बनाया जा रहा है, जिसमें बस एडिशनल स्टीयरिंग मैकेनिज्म को ऐड किया जा रहा है। और यह भी सुपर सुखोई में इस्तेमाल करने का फैसला किया जा चुका है, जिसमें इनिशियली जो 84 सुखोई अपग्रेड होने वाले हैं उनके लिए इसको बनाया जा रहा है। अगला update भारत और Brazil की तरफ से है। रिसेंटली Brazil की एक डेलीगेशन टीम भारत आई हुई थी और इस दौरान भारत और Brazil के बीच आकाश सरफेस टू मिसाइल सिस्टम को लेके और ब्रह्मोस मिसाइल को लेके बातचीत होने की बात की गई थी। लेकिन अभी पता चला है कि भारत की तरफ से इसी दौरान अपनी नीलगिरी क्लास की फ्रिगेट्स को भी Brazil को ऑफर किया जा रहा है। दरअसल Brazil की तरफ से अभी अपनी नेवी में चार से छह नए फ्रिगेट्स को या मॉडर्न फ्रिगेट्स को इंडक्ट करने का फैसला किया गया है, जिसमें भारत की तरफ से अभी अपनी नीलगिरी क्लास की यानी कि सबसे मॉडर्न फ्रिगेट को ब्राजीलियन नेवी को ऑफर किया जा रहा है और इनको अभी टीओडी के साथ Brazil को ऑफर किया गया है। मझगांव डॉक लिमिटेड का कहना है कि अभी ब्राजीलियन नेवी में जो सबसे एडवांस फ्रिगेट है वो तामारेडे क्लास के फ्रिगेट्स है, जिनको टीकेएम इसकी तरफ से मैन्युफैक्चर किया जाता है। लेकिन ये जो वेसल है इनकी डिस्प्लेसमेंट 3500 टन तक होता है, जबकि Brazil की तरफ से अभी जो नए वेसल या नए फ्रिगेट्स को अपनी सर्विस में शामिल करने का फैसला किया जा रहा है, ये उसमें ब्रह्मोस मिसाइल को इंटीग्रेट करना चाहते हैं। तो ऐसे में Brazil की एग्जिस्टिंग वेसल में ब्रह्मोस को इंटीग्रेट कर पाना बहुत ही मुश्किल होने वाला है। और अगर किसी तरीके से हम इसमें ब्रह्मोस को इंटीग्रेट कर भी देते तो ये ज़्यादा ब्रह्मोस को कैरी नहीं कर सकते। तो इस वजह से अभी भारत की तरफ से Brazil को अपनी नीलगिरी क्लास के फ्रिगेट को ऑफर किया जा रहा है, जिनकी डिस्प्लेसमेंट 6670 टन तक होने वाली, जो कि ऑलमोस्ट ब्राजीलियन नेवी की करंट फ्रिगेट के मुकाबले लगभग दो गुना ज़्यादा बड़े होने वाले हैं और बड़े होने की वजह से इसमें ज़्यादा ब्रह्मोस को कैरी किया सकेगा। साथ ही इन वेसल को पहले से ही ब्रह्मोस को कैरी करने के लिए डिजाइन किया गया है, तो इस वजह से इसमें ब्रह्मोस को इंटीग्रेट करने में हमको कोई भी परेशानी नहीं होने वाली। और अभी अगर Brazil इस प्रपोजल में राजी हो जाता है तो आगे चल के Brazil भी हमारी नीलगिरी क्लास की फ्रिगेट को ऑपरेट करने वाला देश बनने वाला है। साथ ही भारत के लिए बहुत ही बड़े अचीवमेंट होने वाला, क्योंकि हमें एक बार में ब्रह्मोस मिसाइल के साथ साथ एक फ्रिगेट को भी एक्सपोर्ट करने का मौका मिलने वाला है। अगला update Rafale और एमका से रिलेटेड है। तो अभी डसॉल्ट एविएशन की डसॉल्ट मेंटेनेंस और रिपेयर ऑर्गेनाइजेशन india की तरफ से नोएडा में अपनी एक नई फैसिलिटी को या मेंटेनेंस हब को सेटअप करने का फैसला किया गया और अगर ऐसा होता है तो ये indian एयरफोर्स की डसॉल्ट मिराज 2000 और Rafale दोनों की मेंटेनेंस में हमें काफ़ी मदद करने वाला है। अभी हमारे पास लगभग 50 के आसपास मिराज 2000 और 36 Rafale मौजूद है, जिनको रेगुलर बेसिस पर या इंटरवल पर सर्विसिंग की जरूरत पड़ने वाली है। तो ऐसे कंडीशन में नोएडा में इनकी एक प्रॉपर मेंटेनेंस हब होना इनकी डाउन टाइम को काफ़ी हद तक कम करने वाला है। इसके अलावा ये जो नई फैसिलिटी अभी नोएडा में सेटअप करने का फैसला किया जा रहा है, ये मिडिल ईस्ट रीजन में और बाकी इस रीजन में जितने भी Rafale ऑपरेटर होंगे उन सभी के लिए एक मेजर हब की तरह काम करने वाला है। इसके साथ ही अभी सफरान की तरफ से भारत को एक प्रपोजल दिया जा रहा है, जिसमें सफरान की तरफ से भी भारत की एमका के लिए इंजन को को डेवलप करने में मदद करने के साथ साथ अपनी एक Rafale को इसमें नई इंजन को टेस्ट करने के लिए टेस्ट बेड के तौर पर ऑफर करने का फैसला किया जा रहा है। आपको पता होगा कि जब हम कावेरी इंजन को डेवलप कर रहे थे तो इसको टेस्ट करने के लिए हमें इसे रशिया भेजना होता था, जहां पर Russian I L seventy six flying test bed में कावेरी इंजन को इंटीग्रेट करके टेस्ट किया जाता था। लेकिन अभी सफरान का कहना है कि वो भारत में ही एमका के लिए डेवलप किए जाने वाले इंजन को टेस्ट कर सकते हैं और इसके लिए एक Rafale को इस्तेमाल किया जाएगा, जिसमें Rafale की एक इंजन में उसकी एग्जिस्टिंग एम इंजन का इस्तेमाल किया जाएगा और दूसरी इंजन की जगह पर यहाँ पे नए इंजन को इंटीग्रेट करके टेस्ट किया जाएगा। और बाद में भारत चाहे तो अभी जिस नए इंजन को वो एमका के लिए डेवलप करने वाले हैं उसी इंजन को आसानी के साथ Rafale में इस्तेमाल कर सकता है, क्योंकि हर एक एयरक्राफ्ट को अपनी पूरी सर्विस लाइफ के दौरान तीन से चार बार इंजन को बदलने की जरूरत पड़ती है। तो फ्यूचर में Rafale के इंजन को जब बदलने की जरूरत पड़ेगी तब भारत डायरेक्टली अपनी खुद की इंजन को एम इंजन से रिप्लेस कर सकता है, जो कि एग्जिस्टिंग इंजन से ज़्यादा पावरफुल भी होने वाला है, जो कि Rafale की परफॉर्मेंस को और भी कई गुना तक बेहतर भी कर सकता है।
अगला update मरीन इंजन्स को लेके है। रिसेंटली हमारे पीएम नरेंद्र मोदी जी यूक्रेन के गश्त पर जाने वाले हैं और उनकी इस विजिट को लेके काफ़ी चर्चा चल रहा है। वैसे भारत और यूक्रेन की बात करें तो जिस तरीके से रशिया हमारा दोस्त है, वैसे यूक्रेन के साथ भी हमारा कोई दुश्मनी वाला रिश्ता नहीं है और हमारा दोनों के साथ अच्छे रिलेशन है, जिस वजह से अभी तक रशिया और यूक्रेन के मुद्दों पर या लड़ाई को लेकर भारत न्यूट्रल रहा है। इसके अलावा defence सेक्टर में भी भारत रशिया की तरह यूक्रेन के ऊपर काफ़ी हद तक डिपेंडेंट है, खास करके मरीन गैस टर्बाइन इंजन्स को लेकर भारत यूक्रेन के ऊपर काफ़ी डिपेंडेंट है, क्योंकि हमारी ज़्यादातर नेवल वेसल्स में यूक्रेन की जोरिया मैस्प्रोकेट की इंजन का इस्तेमाल किया जाता है और इसका अभी तक हमारे पास कोई अल्टरनेटिव इंजन ऑप्शन मौजूद नहीं। तो हमारे पास जो एग्जिस्टिंग वेसल है जिनमें पहले से हम यूक्रेनियन इंजन का इस्तेमाल कर रहे हैं, उनकी फ्यूचर को लेकर भारत काफ़ी परेशान था, क्योंकि जंग की वजह से अभी यूक्रेन की हालत सही नहीं है और ज़रूरत पड़ने पर वक्त पर हमको इंजन और उसके रिलेटेड इक्विपमेंट को सप्लाई नहीं कर सकते, जिस वजह से अभी भारत की तरफ से यूक्रेन के साथ इस मुद्दे को लेकर बातचीत करने की उम्मीद किया जा रहा है। साथ ही अभी ये भी पता चला है कि इसी दौरान ही यूक्रेन की जोरिया मैस्प्रोकेट की तरफ से भारत के साथ एक जॉइंट वेंचर को भी फॉर्म करने का फैसला किया जा रहा है, जिसमें वो भारत में ही अपनी एक इंजन फैसिलिटी को या नई फैसिलिटी को ओपन कर सकते हैं, जहां पर टीओडी के साथ भारत में वो अपनी मरीन गैस टर्बाइन इंजन को मैन्युफैक्चर करना Start करने वाले हैं। और अगर ऐसा होता है तो ये भारत के लिए बहुत ही बड़ी अच्छी बात होने वाली है, क्योंकि इससे भारत की कई सारे परेशानी एक ही बार में दूर हो सकते हैं। तो दोस्तों अभी के लिए इतना ही, मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।